इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा Pakistan की Top 10 IT Universities जिसके अंदर आपको एडमिशन लेना चाहिए अगर आप IT के अंदर, Computer Science के अंदर या सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर एडमिशन लेने का सोच रहे हैं। मैं खुद क्योंकि Computer Science का ग्रेजुएट हूँ, मैंने खुद अपने टाइम के ऊपर रिसर्च की थी और उसके बाद जब हम यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़े तब भी हमें मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ की वर्थ का मालूम हुआ और उसके बाद इंडस्ट्री में आने के बाद हमें पता चला कि कौन सी यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्टैंड करती है। तो उसी एक्सपीरियंस की बेस के ऊपर मैं आपको एंड के ऊपर रिकमेंड भी कर रहा हूँ किस यूनिवर्सिटी के अंदर आपको एडमिशन लेना चाहिए और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ की क्या रैंकिंग है और क्या उनका क्राइटेरिया है, किस तरह वहाँ पे सोशल लाइफ है और किस तरह की आप यूनिवर्सिटी लाइफ वहाँ पर गुजारेंगे, ये तमाम चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लें, क्योंकि मैं पूरी Computer Science के ऊपर एक प्लेलिस्ट बना चुका हूँ जिसके अंदर मैंने डिस्कस किया है कि Computer Science होती क्या है, Computer Science में मेजर फील्ड्स कौन सी हैं, कौन सी चीज़ें यूनिवर्सिटी आपको नहीं पढ़ाती, Computer Science में आपको करना क्या चाहिए, तमाम और इस तरह के मुख्तलिफ जो topics हैं वो मैं डिस्कस कर चुका हूँ इस प्लेलिस्ट के अंदर, जो कि जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, तो उसको देखकर आप लाजमी देख लीजिएगा। तो अब हम शुरू करते हैं अपनी वीडियो को कि Pakistan के अंदर पहले नंबर पे अगर बात की जाए तो Computer Science का जब भी जिक्र किया जाएगा तो कौन सी यूनिवर्सिटी आएगी, या IT का जब भी हम जिक्र करेंगे तो जो पहली यूनिवर्सिटी है मेरी नज़र के अंदर वो फास्ट यूनिवर्सिटी है। फास्ट यूनिवर्सिटी के जो कैंपस हैं वो कराची के अंदर भी है, लाहौर के अंदर भी है, इस्लामाबाद के अंदर भी है और एक कैंपस इनका गालिबन फैसलाबाद के अंदर भी है। अगर इसके मेरिट की बात की जाए तो इनका मेरिट भी हाई होता है, यहाँ पढ़ाई की बात की जाए तो वो भी टफ है, इतनी ईजिली आप पास नहीं कर सकते। अगर हम फीस की बात करें और बाकी यूनिवर्सिटी से कंपेयर करें तो वो भी एवरेज होगी, यानी आ, ये तमाम जो मैं वैसे चीज़ें बता रहा हूँ ये इन सबको कंपेयर करते हुए बताऊंगा जिन यूनिवर्सिटीज़ का मैं जिक्र करूंगा। तो अगर हम फीस की भी बात करें तो वो एवरेज होगी दूसरी यूनिवर्सिटीज़ को भी अगर कंपेयर किया जाए, रिलेटिवली अगर देखा जाए। और इसके अलावा जो वर्थ अगर मैं कहूँ Computer Science के अंदर फास्ट की, तो फास्ट की बहुत ज़्यादा वर्थ है क्योंकि ये पायोनीर भी हैं इसके अंदर। और जो आप आ, हम कंपनीज़ देखते हैं Pakistan के अंदर जो मुख्तलिफ IT companies हैं, by the way top ten IT companies कौन सी है Pakistan की, उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, वो भी आप जाकर लाजमी देखिएगा। तो अगर हम इन कंपनीज़ को भी देखें तो इनमें बहुत ज़्यादा हमें लोग फास्ट के मिलते हैं, आ, बहुत ज़्यादा फास्ट के ग्रेजुएट हैं जिन्होंने ये कंपनीज़ बनाई। और जब आप इंटरव्यू के लिए जाएँ जाएंगे, जब आपने जॉब लेनी होगी तो आपको देखने को ये मिलेगा कि फास्ट के लोग हर इदारे के अंदर, हर कंपनी के अंदर मौजूद हैं। तो मेरे ख्याल से जो फास्ट है अगर रैंकिंग की बात की जाए तो वो शायद नंबर वन पे आती हो। आ, वैसे अब जो मैं लिस्ट का जिक्र करूँगा वो किसी प्रायोरिटी के ऊपर नहीं है, मैं बस जिक्र करता जाऊँगा कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो अच्छी हैं IT के अंदर, और एंड के ऊपर मैं आपको अपनी रिकमेंडेशन भी दे दूँगा कि बीइंग अ स्टूडेंट या अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको किस IT university के अंदर एडमिशन लेना चाहिए। तो अगर दूसरी यूनिवर्सिटी की मैं बात करूँ तो वो नस्ट है। नस्ट आप सब जानते हैं कि बहुत मशहूर यूनिवर्सिटी है। उसकी अगर मेरिट की बात की जाए तो मेरिट वहाँ पे हाई होता है। अगर यूनिवर्सिटी लाइफ की बात की जाए तो यूनिवर्सिटी लाइफ आपको देखने को मिलती है, मुख्तलिफ इवेंट्स होते हैं, मुख्तलिफ सोसाइटीज़ वहाँ पर एग्जिस्ट करती हैं। इसके अलावा मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए नस्ट ज़्यादा मशहूर है, लेकिन Computer Science के अंदर भी उन्होंने अच्छा काम किया और वहाँ भी वो उनका जो प्रोग्राम है वो काफ़ी अच्छा जा रहा है। इसके अलावा अगर फ़ीस की बात की जाए तो वो भी एवरेज या एवरेज से ज़्यादा ही है दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के मुकाबले में। और एक चीज़ मैं यहाँ पे ज़िक्र करना चाहूँगा कि फास्ट के अंदर आपको जो क्राइटेरिया वो काफ़ी टफ होता है, यानी आपको पढ़ना पड़ता है, आप पढ़े बगैर पास आउट नहीं हो सकते। इसी तरीके से नस्ट के अंदर भी यही मामला है कि आपको पढ़ाई भी अच्छी खासी करनी पड़ती है, यहाँ पर आप पढ़ाई बगैर पास आउट नहीं हो सकते। तो ये थी हमारे पास सेकेंड नंबर के ऊपर नस्ट यूनिवर्सिटी। और थर्ड नंबर के ऊपर हमारे पास जो यूनिवर्सिटी आती है वो है लम्स। लम्स की अगर यूनिवर्सिटी लाइफ की बात की जाए तो वो बहुत ज़्यादा है, आपको मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ मिलेंगी, मुख्तलिफ इवेंट्स वहाँ पे होते रहते हैं, मुख्तलिफ टॉक, सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंसेज वहाँ पे होती रहती हैं। इसके अलावा अगर फ़ीस की बात की जाए तो फ़ीस लम्स की हाई है, लेकिन अगर पढ़ाई के स्टैंडर्ड की बात की जाए तो आपको बहुत अच्छा पढ़ने को वहाँ पे मिलेगा, बहुत अच्छे टीचर्स हैं वहाँ पे और उनके भी ग्रेजुएट्स बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं इंडस्ट्री के अंदर जाके। तो लम्स अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो लम्स बहुत अच्छी ऑप्शन है और मेरिट भी लम्स का हाई होता है। फोर्थ नंबर पर अगर बात की जाए तो हमारे पास कॉमसेट यूनिवर्सिटी आएगी। कॉमसेट यूनिवर्सिटी जो है इसका अगर आप मेरिट की बात करें तो कॉमसेट यूनिवर्सिटी का इतना ज़्यादा मेरिट नहीं होता। हाँ, इसकी फ़ीस अलबत्ता हाई है और अगर आप पढ़ना चाहते हैं कॉमसेट यूनिवर्सिटी के अंदर तो आपको पढ़ने के लिए अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा, लेकिन अगर सिर्फ आपने गुजारा करना है, यूनिवर्सिटी निकालनी है, तब भी आप डिग्री आपको मिल सकती है। और इसके अलावा अगर आप सोशल लाइफ की बात करें, वहाँ पर यूनिवर्सिटी लाइफ की बात करें तो यूनिवर्सिटी लाइफ कॉमसेट की अच्छी है, वहाँ पर बड़ा कैंपस आपको मिलेगा और मुख्तलिफ इवेंट्स हैं जो वहाँ पर अरेंज ही होते रहते हैं। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो कॉमसेट भी एक अच्छी ऑप्शन हो सकती है अगर आप अफोर्ड भी कर सकते हैं, अगर आप यूनिवर्सिटी लाइफ भी इंजॉय करना चाहते हैं और अगर आप मेरिट के ऊपर भी वहाँ पर आ रहे होते हैं। नेक्स्ट यूनिवर्सिटी जिसको मैं डिस्कस करूँगा और वो है पंजाब यूनिवर्सिटी में जो आईटी कैंपस है उसको हम पीयूसीआईटी बोलते हैं, Punjab University of Information and Technology I guess. तो पीयूसीआईटी की अगर बात की जाए तो मेरिट यहाँ पे हाई होता है क्योंकि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, फ़ीस यहाँ पे कम है क्योंकि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। आ, लेकिन अगर पढ़ाई की बात की जाए, अगर आपने सिर्फ पास करना है तब भी आप पास कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने अच्छे अच्छे तरीके से पढ़ना है और अच्छे तरीके से डिग्री करनी है तो कंपेटिटिव यहाँ पे आपको स्टूडेंट्स भी मिलते हैं, टीचर्स भी आपको काफ़ी अच्छे मिलते हैं, तो आपको एक अच्छा इन्वायरमेंट मिलता है लर्निंग का भी, तो आप एक अच्छी डिग्री कर सकते हैं पीयूसीआईटी से। और पीयूसीआईटी के जो ग्रेजुएट्स हैं वो मार्केट के अंदर भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, उनकी वर्थ भी काफ़ी अच्छी है। तो ओवरऑल मैं पीयूसीआईटी को एक अच्छी यूनिवर्सिटी जो है वो रैंक करूँगा। और इसकी अगर बात की जाए तो इनके कैंपस पंजाब यूनिवर्सिटी जो पीयूसीआईटी का कैंपस है वो सिर्फ लाहौर में कनाल रोड पर ही एग्जिस्ट करता है। इसके अलावा जो कॉमसेट का मैंने पहले जिक्र किया तो कॉमसेट के लाहौर, इस्लामाबाद और मुख्तलिफ जगह के ऊपर कैंपसेस मौजूद हैं। अब जिस यूनिवर्सिटी का मैं जिक्र करूँगा वो है जी के गुलाम इसहाक खान इंस्टीट्यूट। ये रिमोट एरिया में पहली बात तो एक ये चीज़ है, यानी मुख्तलिफ जो बड़े शहर हैं जिस तरह लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, वहाँ पर नहीं एग्जिस्ट करती है, एक साइड एरिया में जाके एग्जिस्ट करती है। दूसरी इसकी बात यह है कि इसमें फ़ीस आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी, कैंपस इसका अच्छा है, यूनिवर्सिटी लाइफ इसके अंदर अच्छी है, पढ़ाई भी इसकी बहुत अच्छी है, लेकिन सिर्फ एक फ़ीस का यहाँ पे एक इशू होता है कि फ़ीस यहाँ पे ज़्यादा है और मेरिट भी आपको हाई देखने को मिलेगा। ओवरऑल ओवरऑल गुलाम इसहाक खान इंस्टीट्यूट एक अच्छा इंस्टीट्यूट है। फिर हमारे पास जो यूनिवर्सिटी आती है वो यूईटी है। यूईटी जो है हर जो इंजीनियरिंग है उसके लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है और यूईटी के मुख्तलिफ कैंपसेस हैं, जिस तरह लाहौर के अंदर इसका बहुत फेमस कैंपस है, टेक्सला के अंदर बहुत अच्छा कैंपस है, इसी तरह काला शाह काकू में भी कैंपस मौजूद है। अब इनका जो Computer Science का जो डिपार्टमेंट है वो बहुत अच्छा हो चुका है। पहले तो इनके जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है या जो इनकी मैकेनिकल इंजीनियरिंग है वो तो था ही अच्छा, लेकिन जो मेरे अब सुनने के अंदर आया है Computer Science ने भी बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया है, इनके ग्रेजुएट्स भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, क्योंकि हम अपनी यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स एम फिल के अंदर देखते थे, या मैंने कुछ टीचिंग असिस्टेंट और टी ए होते हैं हमारे बहुत ज़्यादा यू ई टी से थे। तो मैं ओवरऑल कहूँगा कि यू ई टी भी एक अच्छा परफॉर्म कर रही है। मेरिट इसका हाई होता है क्योंकि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, फीस इसकी कम होती है, यूनिवर्सिटी लाइफ भी इसकी अच्छी है, थोड़ा आपको टफ भी यहाँ पे मिलेगा, यानी आपको पढ़ना पड़ता है यू ई टी में, आप सिर्फ पढ़े बगैर जो है वो पास आउट नहीं हो सकते। तो ओवरऑल अगर मैं बोलूँगा तो यू ई टी भी एक अच्छी ऑप्शन है। जिस यूनिवर्सिटी को मैं जिक्र करूँगा वो है information technology यूनिवर्सिटी, जो पहली Pakistan की IT university है और मैं खुद इसी का ग्रेजुएट हूँ। मैंने information technology यूनिवर्सिटी से ही अपनी Computer Science की डिग्री की है। IT की अगर आई टी यू की अगर बात की जाए तो आई टी यू के अंदर आपको कैंपस लाइफ तो महदूद है, लेकिन जब हम अपने दौर के अंदर थे, क्योंकि हम पायोनीर बैचेज़ में ही थे और जो मेरा बैच था उसके बाद ही टोटल फोर जो बैचेज़ थे वो मुकम्मल हुए थे यूनिवर्सिटी के अंदर। तो अब यहाँ पे मुख्तलिफ सोसाइटीज़ भी बिल्डअप हो चुकी हैं, मुख्तलिफ इवेंट्स भी होते हैं। ओवरऑल कैंपस छोटा है क्योंकि बरकी रोड पर बड़ा कैंपस बनना है जो अभी तक नहीं बना, लेकिन ओवरऑल अगर आप यूनिवर्सिटी की बात करें, इसकी पढ़ाई की बात करें या जो मार्केट में इसकी वैल्यू है, तो बहुत छोटे टाइम के अंदर बहुत अच्छी वैल्यू इन्होंने बना ली है। ये सिर्फ मैं इस वजह से नहीं कह रहा कि मैं वहाँ का ग्रेजुएट हूँ, लेकिन जो हमारे सीनियर्स भी जो हैं या मैं अपने अगर क्लास फेलोज़ की बात करूँ तो सब बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी, बहुत अच्छी कंपनीज़ के अंदर गए हैं, उनकी जॉब हुई है और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हमारे सीनियर्स ने बहुत अच्छा किया। तो ओवरऑल अगर वर्थ की बात की जाए तो बहुत अच्छी एक वर्थ हमें आई टी यू की देखने की मिलती है इंडस्ट्री के अंदर। और और इनकी मज़े की बात यह है कि बहुत थोड़े स्टूडेंट्स ही लेते हैं, तो सिर्फ क्वालिटी के ऊपर ही ज़्यादा फोकस करते हैं। और, और उसके बाद इनका मेन जो काम है वो थ्योरी से नहीं प्रैक्टिकल को ज़्यादा ज़्यादा इंप्लीमेंट कर रहे होते हैं। तो इस वजह से मैं कहूँगा कि आई टू एक आई टू एक बहुत अच्छी ऑप्शन है। जब मैंने एडमिशन लिया था तब इतना ज़्यादा शायद नाम नहीं था, लेकिन मैंने क्योंकि ख़ुद मैं इस सिस्टम के अंदर रहा हूँ, मैंने देखा कि किस तरह से इवॉल्व किया और किस तरह कितना बेहतर ये परफॉर्म कर रही है दूसरी यूनिवर्सिटी से पढ़ाई के अंदर, और किस तरह के यानी अगर मैं बात करूँ तो Blockchain एक ऐसा कोर्स था जो किसी और यूनिवर्सिटी में ऑफर नहीं हो रहा था और हमें पढ़ाया जा रहा था, बहुत अच्छे इंस्ट्रक्टर पढ़ा रहे थे। तो ओवरऑल मैं बात अगर करूँ तो Computer Science के लिए मेरे ख्याल से आई टी बहुत एक अच्छी ऑप्शन होगी। और इसके अलावा जो बाकी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, इसी तरह फिर हमारे पास एन ई डी यूनिवर्सिटी है कराची के अंदर, ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। इसी तरह कराची यूनिवर्सिटी है, ये भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, इनका मेरिट हाई होता है, इन्हें पढ़ाई अच्छी है, ओवरऑल आपको यूनिवर्सिटी लाइफ भी अच्छी देखने को मिलती है। इसी तरीके से और भी बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ मौजूद है, जिस तरह कायदे आज़म यूनिवर्सिटी है, आई बी कराची है, बहरिया यूनिवर्सिटी का मैंने बहुत अच्छा सुना है, Computer Science है। तो इन यूनिवर्सिटीज़ का मैं डिटेल के अंदर डिस्कस नहीं कर रहा क्योंकि मुझे खुद इनका इतना ज़्यादा आइडिया नहीं है, लेकिन जिन यूनिवर्सिटी का मुझे अच्छा आइडिया था जैसे यू ई टी है, आई टी यू है, फास्ट है, जी की है, लम्स है, इन तमाम का मैंने डिटेल के अंदर डिस्कस कर दिया। आपको किस यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन लेना चाहिए, तो मेरे ख्याल से ये तो तमाम यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनका मैंने जिक्र किया, इनमें से अगर आपका किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन हो रहा है और आप फीस अफोर्ड कर सकते हैं और आपको यानी ये आपकी सिटी में ही है, आपके करीब ही है, तो आप इनमें से किसी में भी एडमिशन ले सकते हैं। अब Computer Science जिस तरह मैं पहले बता चुका हूँ कि बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होती है आ, बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होती है स्टूडेंट के ऊपर कि वो किस तरह से पढ़ते हैं, वो किस तरह से मुख्तलिफ कोर्सेज़ को समझते हैं। इसके अलावा क्योंकि आपके पास इंटरनेट मौजूद है, आप मुख्तलिफ कोर्सेज़ को वहाँ से भी और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। तो मेरी वैसे रिकमेंडेशन अगर आप ज़ाती तौर पर पूछें तो इनमें से किसी में भी एडमिशन मिलता है तो आप ले सकते हैं। लेकिन आप कहते हैं कि नहीं मुझे कोई स्पेसिफिक नाम दें तो उसके अंदर मैं आपको रिकमेंड करूँगा लम्स है, अगर आप लाहौर से हैं तो लम्स, I T U, fast, ये तीन यूनिवर्सिटीज़ हैं। P U C I T भी अगर थोड़ा सा आपको कंसर्न है फ़ीस का, क्योंकि I T U के अंदर भी थोड़ी फ़ीस ज़्यादा ही है, लेकिन अगर आप I T U के अंदर स्कॉलरशिप पे चले जाते हैं, अगर आपने अच्छा परफॉर्म कर रहे होते हैं, आपका जी पी अच्छा होता है, तो ओवरऑल ये तीन से चार रिकमेंडेशन मैं दूंगा अगर आप लाहौर से हैं। इसके अलावा बाकी आप जिस भी सिटी से हैं उसको आप देख सकते हैं कि कौन सा कैंपस आपके करीब है और उसके मुताबिक आप एडमिशन ले सकते हैं। Thank you.